और आपके अपने चैनल हरियाणा न्यूज के कॉन्क्लेव के बाद से हरियाणा में सियासी भूचाल मचा है। हरियाणा न्यूज के कॉन्क्लेव में सीएम मनोहर लाल के इंटरव्यू में सीएम की ओर से जो गठबंधन को लेकर बात कही गई, उस पर JJP अब तीखी प्रतिक्रिया दे रही है। प्रदेश अध्यक्ष निशांत सिंह के बाद डिप्टी सीएम dushyant chautala ने कहा कि हरियाणा में सरकार दोनों ही पार्टियों की है और सीएम ने ऐसा बयान क्यों दिया वो बात सीएम खुद ही क्लियर करेंगे। निशांत सिंह ने तो सीएम के बयान पर मलाल भी जताया है और कहा कि हमें खेद है कि सीएम ने इस तरह की बात कही। आपको बता दें कि सीएम मनोहर लाल ने हरियाणा न्यूज को कॉन्क्लेव के दौरान दिए गए इंटरव्यू में कहा कि हरियाणा में मुख्य रूप से सरकार बीजेपी की है, JJP की नहीं है। इक्यावन सौ रुपए की पेंशन को लेकर उनसे सवाल पूछा गया था तो उन्होंने कहा कि बीजेपी के वादे के मुताबिक केवल तीन हजार रुपए ही पेंशन की जाएगी, चूंकि सरकार बीजेपी की है। तो गठबंधन पर राजनीति ऑन हो चुकी है, गठबंधन में कौन है सवाल ये। तो गठबंधन को लेकर बयानबाजी तेज हो गई है। क्या गठबंधन की गांठ ढीली हो रही है? क्या गठबंधन में सब कुछ ठीक नहीं है? सवाल बहुत उठ रहे हैं सीएम के इस इंटरव्यू के बाद, सीएम की ओर से दिए गए बयान के बाद। तो क्या टूट जाएगा BJP-JJP का गठबंधन? सवाल ये लगातार हो रही बयानबाजी के बाद तेज हो गए हैं। तो सीएम और डिप्टी सीएम के अलग अलग बयान क्यों हैं? और सीएम की ओर से ये कह दिया जाना, ये बिल्कुल पहला मौका है जब सीएम की ओर से कहा गया हो कि सरकार बीजेपी की है। तो सरकार मुख्य रूप से बीजेपी की है और अब जो वरिष्ठ नेता हैं दोनों ही दलों के, उनके बयान क्या संकेत दे रहे हैं? बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं जिनको लेकर सभी के जहन में ये है कि क्या गठबंधन सरकार में कुछ ठीक नहीं है, क्योंकि अब डिप्टी सीएम की ओर से भी कहा गया कि सीएम ने ये बयान क्यों दिया, सीएम खुद भी इस बात को स्पष्ट करें। सीएम की ओर से बहुत बड़ी बात यह कह दी गई कि हम तो तीन हजार रुपए का वादा पेंशन का करके आए थे और बीजेपी अपना वादा पूरा करेगी। इक्यावन सौ रुपए का वादा JJP का था, लेकिन JJP की सरकार नहीं है, सरकार मुख्य रूप से बीजेपी की है और हमने उनकी बात नहीं मानी है। अब डिप्टी सीएम की ओर से कहा गया कि सीएम की ओर से बयान दिया गया कि मुख्य रूप से सरकार बीजेपी की है, जबकि राज्य में दोनों ही दलों की सरकार है।
किया और सरकार तो मुख्य रूप से बीजेपी की है। तो ये बड़ी बात सरकार तो JJP की नहीं है। JJP हमारा सहयोग कर रही है, लेकिन कभी हमने उस, उनकी बात मानी नहीं।
सरकार दोनों पार्टियों की है, अलायंस है और अलायंस मजबूती के साथ चल रहा है।
चर्चा का विषय बन गया।
किस विषय, किस संदर्भ में वो बात कहेगी, इस पे तो क्लैरिटी सीएम साहब दे सकते हैं।
जहाँ तक उन्होंने कहा कि सरकार तो भारतीय जनता पार्टी की है, हमें आज तक यही कहा जाता रहा, हम भी ये मानते हैं कि सरकार गठबंधन की है। माननीय मुख्यमंत्री जी कहने से कैसे चूक गए, और ये बात थोड़ी हमें इस पे खेद जरूर है कि जो उन्होंने कहा कि हमने कभी jannayakjantaparty का काम किया।